यह है भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक सौ बयासी मीटर ऊंची मूर्ति, जिसे स्टैचू ऑफ यूनिटी का नाम दिया गया है। गुजरात के नर्मदा जिले में इस मूर्ति को बनाने पर लगभग तीन हजार करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। पर इसके आसपास रहने वाले मानते हैं कि इतनी बड़ी रकम जरूरतमंदों की मदद के लिए दी जाती तो उनके हालात सुधर सकते थे, खासकर उन किसानों के जो नर्मदा नदी के किनारे तो रह रहे हैं पर अपने खेतों में पानी के लिए तरस रहे हैं। विजेंद्र ताड़वी का गांव नाना पिपलिया मूर्ति की जगह से मात्र 12 किलोमीटर दूर है। वो मिर्ची और सब्जियां उगाते हैं, मगर नर्मदा के पास होने के बावजूद उनके खेतों तक पानी नहीं पहुंचता। साल 2013 में तब गुजरात के मुख्यमंत्री रहे नरेंद्र मोदी की सरकार ने वादा किया था कि यहाँ खेती के लिए पानी आएगा, पर विजेंद्र अब भी उसका इंतजार कर रहे हैं।
કરજણ યોજના જે મારા ગામથી
करजन बांध यहाँ से 20 किलोमीटर दूर है और एक छोटी सी नहर मेरे खेत से होकर गुजरती है, पर मुझे कभी पानी नहीं मिला।
મારા ખેતરમાં અમને પાણી નથી મળતું.
यहाँ रह रहे किसानों को मजबूरन नहर से पानी लेना पड़ता है, जो गैर कानूनी है। इनकी परेशानियों के बारे में बी.बी.सी ने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से पूछा तो उन्होंने कहा कि वो इसकी जांच करेंगे।
હવે સરકાર શું કહે છે પેલા છ ગામ સાત ગામ વાળા?
किसानों के हक के लिए लड़ने वाले लखन ने एक दूसरे ही पहलू से रूबरू करवाया।
સરદાર સરોવરના જીરોથી નવ કિલોમીટરમાં
गरुड़ेश्वर जिले में सरदार सरोवर के 9 किलोमीटर के दायरे में आमदला, भाद्रवा और सांद्रोली जैसे गांव हैं।
આમોદા છે, ભાદરવા છે, સાંજરોલી છે, ગરુડેશ્વર છે, એ બધા કમાન્ડ વિસ્તારમાં છે.
इनमें जो नहरें बनी हैं वो बहुत ही कमजोर हैं। नर्मदा का पानी गुजरात के अंदरूनी इलाके में पहुंच जाता है पर यहाँ नहीं आता।
કેનાલો બની છે, નબળી, હાવ નબળી બની છે.
इस मूर्ति के आसपास 20 गांव ऐसे हैं जहां लोगों को पानी जैसी बुनियादी जरूरत के लिए मशक्कत करनी पड़ती है, पर वो जानते हैं कि अगर पैसा और सरकार की इच्छा शक्ति हो तो बहुत बड़ी चीजें हासिल हो सकती हैं। अब उन्हें इंतजार है कि कभी शायद सरकार उनकी ओर भी देखेगी और उनके भी दिन फिरेंगे।